उत्तर प्रदेशमध्ये विधानसभा निवडणुकांचा माहोल सध्या सगळीकडे बघायला मिळतोय आणि उत्तर प्रदेशमध्ये तुम्ही आले आणि taj mahal नाही बघितला तर काय केलं, आणि आग्रात आल्यानंतर taj mahal सोबत पेठा सुद्धा येतो. तर याच आग्र्यामधल्या आत्ता एका आपण नुरी गल्लीमध्ये आलेलो आहोत, जिथे एक मोठा इतिहास या गल्लीला, शहराला आहे आणि याच इतिहासाची साक्ष देत अनेक इमारती, अनेक मंदिरं आणि अनेक दुकानं सुद्धा इथे उभी आहेत. तर याच नुरी गल्लीतल्या प्राचीन नावाच्या एका पेठा दुकानात आता आपण आलेलो आहोत. हे पेठा बनवतात सुद्धा. तर नेमकं या दुकानाचं नाव काय, इथला सगळा इतिहास काय, ते आपल्याला जाणून घ्यायचं आहे. सर, आपका नाम क्या है पूरा और इस दुकान का नाम प्राचीन क्यों रखा है आपने?
मेरा नाम राजेश अग्रवाल है और इस दुकान का नाम प्राचीन इसलिए है क्योंकि जब पेठे की शुरुआत हुई थी तो वो इसी नाम से हुई थी। और वैसे जो इसका इतिहास है वो महाभारत काल से है। हमारे यहाँ एक ऋषि मुनि हुआ करते थे और इसका जो संस्कृत में नाम है वो कुष्मांडू है। तो इसका जो असली नाम है इस पेठे का, जिसको हम पेठा, बथुआ, पूड़ा, कोला, कद्दू, इनको अनेक प्रांतीय भाषाओं में अलग अलग प्रकार से बोलते हैं, है ना। सिंधी में सिपाहो बोलते हैं, है ना, और पूर्ण बोलते हैं, बंगाल में, असम में लाव बोलते हैं, ऐसे अनेक भाषाओं में अलग है। मगर यहाँ पर कद्दू भी बोलते हैं, पेठा भी बोलते हैं, इंग्लिश में एश गार्ड बोलते हैं, वाइट पम्पकिन बोलते हैं, इसके अनेकों नाम हैं। तो ये इसका जो असली नाम है वो संस्कृत में कुष्मांडू है, क्योंकि ये महाभारत के ज़माने में एक ऋषि मुनि हुआ करते थे जिनका नाम कुष्मांडू था। उनकी समाधि स्थल से ये फल उत्पत्ति हुई थी इसकी। तो उसके बाद हजारों वर्ष तक ये केवल आयुर्वेदिक मेडिसिन के रूप में जाना जाता था। केवल आयुर्वेदिक जो वैद्य लोग होते थे वो इसकी औषधि बना करके वो कई उपचारों में मरीजों को देते थे। उसमें जो हमारे पास एक 300 से 400 साल पुरानी पुस्तक है, उसमें वर्णन है पेट के लिए, लीवर के लिए, जो है ना, जॉइंटिस के लिए, और ये सब तमाम तरह की बीमारियों के उपचार उसमें करते थे। पेठे के उस टाइम पाक बनाते थे, पाक पेठे में कुछ मसाले और इस कद्दू को लेकर के इसके पाक बना करके अनेकों प्रकार के रोगों को भगाते थे। उसमें यह भी वर्णन है कि पेठे के बीज को पीस के और उसमें कुछ और मसाले मिला करके जिनको पथरी हो जाती है उनको देने से भी इलाज सही हो जाता है। मगर ये पुरानी उनकी आयुर्वेदिक जो आयुर्वेदिक चार्य हैं उनके ये सब विवरण हैं। आरोग्य संजीवनी में भी इसके तमाम वर्णन आते हैं। तो इसकी अनेक प्रकार से पहले हजारों साल तक वो यही चलता रहा और इसको आज भी दुनिया की सबसे अच्छी और सबसे सस्ती मिठाई माना जाता है। पूरी दुनिया में इससे सस्ती और अच्छी कोई मिठाई है ही नहीं, क्योंकि ये बहुत हाइजीनिक होती है, 200 डिग्री टेम्परेचर पे बनती है। इसको कई बार हज़ारों लीटर पानी के साथ में इसको धोया जाता है, है ना। इसकी जो बॉइलिंग है वो भी दो बार होती है, एक बार बॉईल किया जाता है, एक बार उसको चाशनी में पकाया जाता है। उसका टेम्परेचर कम से कम 200 डिग्री टेम्परेचर होता है।
आप कितने सालों से पेठा बनाने
हमारे यहाँ हमारे पूर्वज ही इसके पेठे के जो जनक हैं वो हमारे फादर श्री गोकुल चंद जी कहे जाते हैं, क्योंकि जब ये पहले आयुर्वेदिक के हिसाब से, हालांकि मैं आयुर्वेदिक संस्थान में इसका आयुर्वेदिक अभिलेख के नाम से भी वर्णन है, मगर चूँकि पहले पेठा चीनी का आविष्कार नहीं हुआ था तो गुड़ और पेठे के साथ बनाया जाता था। तो क्योंकि उस ज़माने में ज़्यादा ऑप्शन नहीं होते थे मिठाइयों के, तो उसमें ये पेठा था तो हल्का सा कसेला बनता था। तो चूँकि ज़्यादा नहीं होने तो इसको तभी इसको बहुत स्वादिष्ट, और पहले लोग वक्त स्वास्थ्य के लिए बहुत खाते थे। आजकल तो हम लोग सब स्वाद के लिए खाते हैं, मगर पहले स्वास्थ्य के लिए बहुत देखा जाता था। तो पुराने लोगों को पता थी कि ये स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। उसके बाद इसके जो जनक हैं उन्होंने गोकुल चंद जी, उन्होंने इसको इसके चीनी के साथ पेठे को बनाया और उसमें केवड़ा युक्त पेठा बनाया। तो इसका स्वाद बहुत ही स्वादिष्ट और खुशबूदार होने से लोगों के मन को मोह लिया, मन को मोह लिया। अब उन्होंने क्या किया कि आगरे में तो पेठे को प्रचलित कर दिया। अब उनके दिमाग में आया कि ये पूरे हिंदुस्तान में और विश्व पटल पे कैसे इसकी ख्याति प्राप्त हो, तो क्या करना चाहिए। तो उन्होंने क्या किया कि दिल्ली में जो वर्ल्ड ट्रेड फेयर होता है, उन्होंने एक स्टॉल के लिए आवेदन किया। क्योंकि वहाँ पर सब बड़े बड़े लोगों की स्टॉलें लगती थी तो उनको स्टॉल नहीं मिली, मगर किसी प्रकार से उन्होंने वहाँ पर किसी के साथ, जो गोकुल चंद जी थे, उन्होंने किसी के साथ में, जो इसके पेठा जनक कहे जाते हैं, उन्होंने किसी के साथ शेयर करके वहाँ पर स्टॉल आदि उनके साथ शेयर करके लगा दी। अब उस पंडाल में जब उन्होंने वहाँ पेठा बनाया और जब पेठा बना के केवड़ा उसके अंदर डाला, तो पूरे प्रगति मैदान में जो वर्ल्ड ट्रेड फेयर था, पूरे पंडाल में खुशबू बिखर गई। तो जितने भी वहाँ पर जो भी आए थे पर्यटक या जो भी उसमें एग्जीबिशन में सम्मिलित जो भी लोग थे स्टॉल वाले, तो उनकी खुशबू से वो सब सम्मोहित होकर के सब उस स्टॉल पे आ गए। और जब उन्होंने उस पेठे को वहाँ पर खाया तो वो उसके मंग्ध मुग्ध हो गए। तो उन्होंने कहा भाई इतनी बढ़िया मिठाई भी होती है, तो ये तो हमने कभी पहले खाई नहीं। उन्होंने ये शुरुआती, और उन्होंने उसके लाभ भी जाने, फ़ायदे भी सुने कि भाई ये आगरे का पारंपरिक प्राचीन पेठा जो है वो इतना लाभदायक हो सकता है।
तो ये शुरुआत थी आग्रे के पेठे।
तो जब वो यहाँ पर पर्यटक आने लगे तो उन्होंने देखा कि पेठा, तो फिर वो पेठे की शुरुआत ऐसे विश्वविख्यात होने पर ये चालू हुई। आज हम अनेकों प्रकार के पेठा बनाते हैं, 56 प्रकार तक की वैरायटी बनती है। क्योंकि फिर हमने ये सोचा कि जब ये आगरे का पेठा है तो इसको और इसको नए आयाम दिए जाएं। हमने इसको नए नए आयाम के साथ जोड़ा। हमने सोचा कि इसमें बच्चों का, लेडीज़ का, बड़ों का, सबके टेस्टों को बनाया जाए। तो हमको ये प्रेरणा मिली कैंडी फ्लेवरों से। तो हमने जब ये देखा कि हमारे पश्चिमी देशों में इसमें इतने सारे चीज़ें होती हैं, कैंडियाँ होती हैं, तो हमने इनको कैंडी फ्लेवर से जोड़ा। तो हमने पान, चॉकलेट, सैंडविच, जेली, केसर, है ना, तो खाड़ का अनेक प्रकार के वेराइटियाँ हमने बनाई, शालीमार, दिलकश, रोल पेठा है, तो 56 प्रकार तक की वैरायटी हमारे यहाँ बनती है।
वैरायटी आने लगी। कितनी कितनी वैरायटी है टोटल?
तो अब हर समय 25-30 तो
इसका मतलब कोई 56 भोग चढ़ाना चाहे भगवान को तो पेठे के लिए 56 भोग चढ़ा सकते।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, अगर कोई चाहे कि भगवान के 56 भोग लगाने हैं पेठे के, तो वो केवल पेठे से ही पूर्ति हो जाएगी।
तो ये सारी वैरायटी आप बनाते हैं?
ये सारी वैरायटी हम बनाते हैं, क्योंकि हमने उसके बाद में जब ये उन्होंने किया तो हमने सोचा कि इसको क्यों ना और विश्व और कुछ हमारे पूर्वजों ने इसकी ख्याति प्राप्त करने के लिए इतना कोशिश की है, तो हम क्यों ना इसको और, तो हमने हर उम्र बच्चे, हर उम्र दराज के स्वाद को ध्यान में रखते हुए अनेकों वैरायटी बना दी आज। और मैं आपको एक बात बता दूं, सबसे बढ़िया बात, ये मिठाई और सारी मिठाइयों से सबसे शुद्ध है, इसमें कोई मिलावट नहीं होती है। ये दुनिया की सबसे सस्ती मिठाई है और सबसे अच्छी मिठाई है। और जो आयुर्वेदिक वर्णन में इसके कई सारे मतलब इसके फ़ायदे भी गिनाए जाते हैं।
तो ये मिठाई बनती कैसी है, पेठा बनता कैसा है, आप हमें दिखाएंगे?
हाँ, मैं आपको उसके कुछ शॉर्ट दिखाऊंगा कि उसमें मैं ये बताऊंगा कि इसको कैसे काटा जाता है, कैसे छीला जाता है, कैसे बॉईल किया जाता है, उसके मैं आपको कुछ अंश दिखाता हूँ।
तो इसको पेठा कहा जाता है, इसको कद्दू को।
इसको पेठा कहा जाता है।
हाँ
अब ये पेठा बनने से पहले इसको धोया जाएगा, इस फल को, इसको।
हाँ, अच्छा, लेकिन ये आता कहाँ है, इसका प्रोडक्शन कहाँ पे होता है?
हाँ, ये हमारे यहाँ आसपास में एटा, इटावा हो रही है, शिकोहाबाद, ये आगरे के नियरेस्ट है।
हाँ,
जब यहाँ पे शॉर्टेज हो जाता है तो बेंगलोर से आता है, बम्बई महाराष्ट्र से भी बहुत आता है, बरेली से भी आता है, बहुत आता है, पंजाब से भी आता है।
अच्छा अच्छा, बम्बई से भी आता है। तो इसकी अलग वैरायटी होती है, इसकी अलग वैरायटी होती है पेठे की?
हर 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 क्षेत्र का थोड़ा रंग रूप अलग होता है, है ना, उसकी साइज वाइज सब अलग होते हैं।
हाँ हाँ
अब इसको करने के बाद में अब इस तांस के अंदर रख के काटा जाएगा, है ना, और फिर इसके बाद काटने के बाद में इसके 4 पीस किए जाएंगे, है ना।
हाँ हाँ हाँ,
लाओ रखो भैया तांस में।
साफ सफाई का विशेष ध्यान लिया जाता है ये सब करते वक्त।
हाँ हाँ, क्योंकि पेठा क्या है, ये हमारे यहाँ पेठा जो होता है ये फलियारी में भी काम आता है, क्योंकि हमारे हिंदू संस्कृति में इसकी पूजा पाठ भी होती है और इसको हमारे यहाँ जो व्रत होते हैं उनमें भी इसमें खाया जाता है, क्योंकि इसका पूजा में भी बहुत हमारे यहाँ महत्व स्थान दिया गया है।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा
तो इसका साफ, क्योंकि हर एक जो इसको हम फास्ट बोलते हैं व्रत को, उसमें भी उपयोग लेते हैं। अब इसको 4 भागों में काटा जाएगा, फिर इसके छिलका उतारा जाएगा, फिर इसके बीज निकाले जाएंगे, उसके बाद में
अच्छा, तो ऐसा ऐसा ही काटना पड़ता है काटते वक्त?
जी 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 है नहीं, फिर शेप देने के लिए, क्योंकि फिर अगर हम कोई उल्टा सीधा तरह से काटेंगे तो उसके शेप सही नहीं आएगी, है ना।
कैसा भी नहीं काट सकते, कैसा भी नहीं काट सकते। ये बीज निकाल रहे हैं।
ये बीज निकाल रहे हैं, है ना।
ये मतलब जो अच्छा पेठा होता है, जो बढ़िया पेठा होता है, वो 10 जो हमारे यहाँ गाँव में लिया जाता है वो 10 किलो से लेके 20, 25, 25, 30 किलो तक का होता है वैसे तो।
हाँ हाँ, और उससे पेठा कितने किलो बनता है?
हाँ जी। अब एक सा है, यहाँ तो यूनिट है बड़ी, यहाँ तो एक बार में जैसे हम बनाएंगे पेठा तो कम से कम 3-4 कुंटल पेठा एक बार में बनेगा।
इस एक कद्दू से, इस पेठे से कितना पेठा बनता है? मतलब
नहीं, हमारे यहाँ तो एक कद्दू का पेठा नहीं बनता है, हमारे यहाँ तो ये हज़ारों किलो पेठे का बन के बड़े बड़े, अभी मैं दिखाऊंगा आपको, बड़े बड़े कड़ाओं में बनता है।
हाँ, हाँ,
तो हमारे यहाँ तो कम से कम एक बार में 1.5 कुंटल पेठा बनता है।
अच्छा, एक बार में मतलब?
हाँ हाँ, एक बार एक कढ़ैया में कम से कम 1.5 कुंटल पेठा बनता है।
अच्छा,
हाँ,
ये छिल गया अभी।
ये चल गया। इसके बाद में इसको गुदाई के लिए ले जाएंगे, है ना, जरा मशीन लगा के गुदाई करवा दें।
मशीन लगती है इसकी गुदाई।
पहले तो हाथ से मैनुअली होता था, क्योंकि अब थोड़ा आधुनिकता ने जन्म ले लिया है।
इसको क्या बोलते हैं, क्या कर रहे हैं अभी इसका?
हाँ, तो इसको गुदाई करेंगे। पानी डालिए, पानी पानी।
खुदाई।
हाँ, अब इसको है ना मशीन को पहले धोएंगे, क्योंकि डालने से पहले एक बार में 400-500 सुइयाँ लगी हुई हैं, उसके अंदर ये जाएगा, वो इसको, हाँ, वो उसकी गुदाई करेंगे।
हाँ हाँ, मतलब इस मशीन के अंदर 400 से 500 सुइयां लगी हुई हैं।
जी जी, वो उसका, हाँ जी जी, इसका काम ये है, इस पूरे पेठे को गोद देगा।
हाँ,
जब इसको पकाया जाएगा तभी इसके अंदर रस, इस पेठे के अंदर रस भर पाएगा।
अच्छा, तो पहले काम कैसे होता था?
हाँ, पहले ये हाथ से होता था, हाथ से छोटी छोटी मुट्ठियों से गोदा जाता था, उसमें बहुत हार्ड वर्क लगता था। क्योंकि अब आधुनिकता ने जन्म ले लिया है तो उससे क्या है, काम भी जल्दी हो जाता है। अब कभी कभी जब लाइट वाइट नहीं होती है, कोई समस्या होती है तो हाथ से भी बनाते हैं।
हाँ, अच्छा,
हाँ, अब इसके बाद में जब इसकी गुदाई हो जाएगी तो फिर उसके बाद में इसको पानी के अंदर वॉश किया जाएगा।
हाँ हाँ
वॉश करने के बाद में इसको बॉईल किया जाएगा।
हाँ
बॉईल करने के बाद में जब पूरा बॉईल हो जाएगा फिर वॉश किया जाएगा, क्योंकि इसको हाइजीन बनाने के लिए।
हाँ,
और फिर उसके बाद में फिर इसको 200 डिग्री टेम्परेचर पे पकाया जाएगा।
अच्छा,
फिर उसके बाद कहीं जा कर के पेठा बन के तैयार होगा। इस पूरी प्रक्रिया में कम से कम 10 से 12 घंटे का समय लगता है।
पेठा बनने के लिए।
जी,
और आप रोज 1 क्विंटल पेठा बनाते हैं?
एक बार में 1.5 क्विंटल पेठा बनता है। ऐसे जो चाशनी एक बार की कढ़ैया में 150 क्विंटल आता है।
ये मशीन हो गई शुरू अब?
हाँ, अब ये शुरू हो गई है। अब ये देखो आप, ये वहाँ से गोद के पेठा बाहर आ जाएगा,
हाँ,
ये गोद के मशीन बाहर आ जाएगा। अब नहीं कटेगा नहीं, केवल ये इसको गोदाई के लिए, इसको जिससे इसके अंदर चाशनी इसको हम इसको ये एब्जॉर्ब कर सके।
कभी कटता नहीं इससे? खुदाई पूरे आर पार होती है या?
बिल्कुल आर पार होती है।
अच्छा,
फिर इसको आगे पीछे दोनों तरफ से गोदा जाता है, जिससे भी कहीं कोई कमी ना रह जाए इसमें।
अच्छा, मतलब उसके बाद ही शक्कर एब्सॉर्ब करेगा, उसके अंदर तक शक्कर जाएगी, मीठापन जाएगा.
जी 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 200 डिग्री टेम्परेचर पे ये पकता है। इसमें कोई भी जम्स रहने की कोई वो नहीं, गुंजाइश नहीं रहती।
अच्छा, मतलब जो गुदाई हुई उस गुदाई के बाद,
हाँ, उस गुदाई के बाद में प्रोसेस है, उसको फिर उसको पानी में डाल दिया जाता है लाइम वाटर में, जिससे वो कम से कम आधे घंटे रहता है।
अच्छा, कितनी देर तक? अच्छा,
उसके बाद में फिर उसको बॉईल, उसको फिर वॉश करके फिर बॉईल किया जाता है। बॉईल करने के बाद में फिर वॉश किया जाता है, फिर उसके बाद चाशनी में डाला जाता है।
अच्छा, तो ये इस आकार से इसे काटते हैं.
ये अलग अलग डाइयों से काटते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि अब हमने हर उम्र दराज को देखते हुए नए नए फ्लेवर बनाए हैं, कैंडी बनाए हैं, अलग प्रकार की वैरायटियाँ बनाई हैं। अंगूरी पेठा है, पान पेठा है, गुलाब लड्डू पेठा है, दिलकश पेठा है, चॉकलेट पेठा है, और ये इतने नाम है कि मैं आपको गिनाऊंगा तो मैं खुद भी भूल जाऊंगा। तो अब जैसे ये पेठे का एक लच्छा भी यहाँ पे रखा हुआ है, ये ड्राई पेठा है, ये भी रखा हुआ है, है ना।
अच्छा, तो ये क्या है दिख रहा है, ये झाग जैसा, ये इससे निकलता है.
ये ऐसा होता है कि हमारे यहाँ हाइजीन का बहुत ध्यान रखा जाता है। जो हमारे यहाँ डबल फिल्टर शुगर आती है उसको भी हम एक बार अपने यहाँ खुद फिल्टर करते हैं।
अच्छा,
जो आपको और हैरानी की बात बता दूं, जो शुगर आप डबल रिफाइंड फिल्टर खाते हैं, जो आपको दिखने में बहुत सुंदर और सफ़ेद दिखती है, उसको भी जब आप उसको पकाओगे तो कम से कम 1 किलो डस्ट निकल आएगी, जो लोग घरों में खा लेते हैं। मगर हमारे यहाँ वो पका करके दूध के साथ पका करके उसको निकाल दिया जाता है और फिर जब जा करके उसका पेठा पकता है। आपने देखा होगा जब आपके यहाँ गुलाब जामुन बनते हैं या जलेबी बनती है तो हलवाई शुगर को दूध के साथ पकाता है तो ऊपर से झाग वाला कुछ डस्ट निकलता है, उसको निकाल दिया जाता है। क्योंकि अगर हम उसको एक बार अपने यहाँ नहीं पकाएंगे और अगर उसके अंदर डस्ट होगी तो हमारा पेठा काला हो जाएगा।
अच्छा,
हाँ, इसलिए उसकी क्वालिटी की गुणवत्ता रहे, बहुत हाइजीनिक रहे, इसलिए हम शुगर को भी अपने कॉन्फिडेंस में दूध के साथ एक बार और पका करके एक बार और रिफाइंड कर लेते हैं, जिससे हमारी क्वालिटी के साथ कोई समझौता ना हो।
अच्छा, तो इसको और कितनी देर तक पकाना होता है?
ये कम से कम 1.5 घंटे बॉयल होता है, 200, उसके बाद ठंडा होने के लिए रखते हैं।
अच्छा, और उसके बाद ठंडा होने के लिए रखते हैं. अच्छा, और ये,
और कोई भी मिठाई 1.5 घंटे तक कोई भी नहीं पकाई जाती है। ये पेठे की मिठाई सबसे सस्ती और सबसे स्वास्थ्यवर्धक मिठाई मानी जाती है, क्योंकि इसमें कोई मिलावट नहीं होती, ये कोलेस्ट्रॉल फ्री होती है।
तो एकमेव मिठाई है जो इतने देर तक उबाली जाती है और इतने प्रोसेस में से जाना पड़ता है उसको.
हाँ, और इसमें कोई कोलेस्ट्रॉल नहीं है।
अच्छा, तो ये क्या बना हुआ पेठा है?
ये पेठा बन के तैयार हो गया है, ये ठंडा करने के लिए रख दिया गया है।
अच्छा,
निकालिए एक पलटे में, और ये एकदम गरम गरम पेठा है। अभी जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा इसको तांसों में निकाला जाएगा।
पानी है इसमें, ये पानी है या
ये चाशनी है, चाशनी, ये चीनी की चाशनी है, शुगर सिरप।
मतलब? हाँ, पेठा देखा है मैंने, लेकिन ये
ये बिल्कुल पतला पतला ये जो इसलिए कट रहा है कि जैसे मैंने आपको बताया कि अब आधुनिकता ने जन्म ले लिया है, पेठे की नई नई वैरायटियों के आयाम चल रहे हैं। अब जैसे जो हमारे यहाँ पान पेठा होता है तो जो पान का पतरा होता है, जैसे पान का पत्ता होता है, ऐसे ये पत्ता बनाया जा रहा है और इसको फिर फ्लेवर के साथ में और उसमें गुलकंद और मावा लगा करके इसको एकदम पान की तरह टेस्ट के तैयार करा जाएगा, जिसमें ये हमारा पेठे का पतरा होगा, उसके साथ में एक पेठे की वैरायटी तैयार होगी, पान पेठा
अच्छा अच्छा अच्छा, वो इससे बनता है।
जी। वो इसके आगे की प्रोसेस मैं आपको आगे दिखाता हूँ।
अभी इसके बाद क्या होता है?
अब ये कुछ पेठा निकाल के रख दिया गया है तांसों में, ये आप देख रहे हैं, ये इसको सुखाने के लिए रखा गया है।
हाँ, मतलब ये उबाला हुआ है या रेडी हुआ है पूरा? हाँ,
जब ये अच्छी तरह से सूख जाएगा तो फिर इसको चूरा अलग कर लिया जाएगा, साफ साफ पेठा, अच्छा अच्छा पेठा भर के पैक करके तैयार बेचने के लिए तैयार हो जाएगा।
अच्छा, तो सूखने के लिए कितना टाइम लगता है? सुखाते कैसे? धूप में नहीं सुखाते इसको?
सूखने में नहीं, धूप में नहीं सुखाया जाता, इसको छाँव में सुखाया जाता है।
अच्छा,
और इसको ये अनगिनत वैरायटियाँ इसकी धीरे धीरे तैयार की जाती हैं।
और ये मुझे पानी दिख रहा है, ये किस बात का है?
ये पानी नहीं है, ये पेठे को जैसे गाजर घिसी जाती है, ऐसी पेठे को घिस करके इसका कद्दूकस करके इसकी जेली बना ली गई है।
हाँ हाँ, अच्छा,
अब इसको कपड़े में निचोड़ के बांध के कम मीठा करके इसको फिर इसका गुलाब लड्डू बनाया जाएगा।
हाँ
हाँ जी जी हाँ, वो इसको हम अब क्या करेंगे, कपड़े में इसको निचोड़ लेंगे, सारा मीठा उसमें रह जाएगा।
अच्छा, जो गुलाब लड्डू जो फेमस यहाँ का पेठे का एक वैरायटी है। हाँ हाँ
फिर ये खाली ये इसका जैसे गाजर का वो कस होता है, ऐसे ये पेठे का कस हो जाएगा।
हाँ हाँ, अच्छा
फिर उसके अंदर हम कई चीज़ें अपने फ्लेवर टेस्ट मिला करके इसको पेठे का एक नई डिश तैयार कर देंगे, जो खाने में बहुत लजीज और बहुत यमी होगा।
अच्छा, हाँ अच्छा, तो ये अलग अलग वैरायटी कितने साल से यहाँ पे बन रही है आगरा में?
हाँ, ऐसा है, पुराने टाइम में तो खाली सादा पेठा, केसर पेठा, यही लोग ये चीज़ें बना करती थी।
और ये क्या है? अलग अलग वैरायटी के पेठा?
ये अलग अलग वैरायटी थोड़ी थोड़ी हम बनाते हैं, क्योंकि हर एक को ये स्ट्रॉबेरी पेठा है और ये शालीमार पेठा है, है ना, ये रसभरी, तो हाँ ये
हाँ, ये क्या है? हाँ हाँ, अच्छा, ये क्या है? और ये अपना कोकोनट पाउडर है, नारियल
रसभरी है, हाँ है, हाँ ये रसभरी पेठा है, ये रसभरी पेठा है, ये बच्चों के लिए स्ट्रॉबेरी पेठा है, है ना।
का पाउडर है जो। हाँ, यहाँ गुलाब की खुशबू आ रही है।
हाँ हाँ, ये सब अलग अलग सब टेस्ट हैं इसमें सबके। जैसे मैंने बताया, हर उम्र दराज के लोगों को अलग अलग स्वाद का पेठा हम बना के देते हैं। इसको कैंडी से जोड़ा गया है। अब आपको मैं अनेक वैरायटियाँ आपको दिखाता हूँ अपनी और जगह।
अच्छा, और यहाँ पे लेफ्ट साइड कौन सा तो पेठा दिख रहा है मुझे यहाँ पे, बाहर दिखाएंगे।
कौन सा वो बाहर दिखा दूंगा, बाहर सब बना।
चलो, क्यों है?
हाँ
हाँ, क्यों है? मुझे एक बात बताइए, अभी कोरोना लॉकडाउन सब चीजें आ गई, taj mahal भी बंद था पर्यटकों के लिए, तो उसके बाद उसकी कुछ मार बैठी इस बिजनेस को?
जी हाँ, देखो कोरोना काल में तो खैर सभी ने सफ़र किया है, तो हमारे इस पेठा इंडस्ट्री ने भी किया है, क्योंकि अब ये आगरे का जो पारंपरिक प्राचीन पेठा ये भी इससे अछूता नहीं रहा, क्योंकि उसका कारण है कि टूरिस्टों का आवागमन बंद हो गया।
हाँ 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 हाँ
पेठा और taj mahal आज एक दूसरे के पूरक हैं, तो उस कारण से जब taj mahal बंद हो गया तो बंद हो गया तो पेठे का एकदम सारी, क्योंकि ये पैरासेबल गुड्स है और लाखों किसान भी इससे जुड़ा हुआ है कि ये जो फल है वो केवल पेठा बनाने के काम में ही किसान इसको उगाते हैं, तो उनको उम्मीद रहता है कि ये पेठे का कारोबार, मिठाई का कारोबार जितना अधिक चलेगा तो उन किसानों को भी लाभ मिलेगा।
हाँ,
तो उस टाइम में सब बंद हो गया, तो किसान भी प्रभावित हुए, कामगार मजदूर भी हुए।
लेकिन ये खपत कितनी कम हो गई है अभी?
कफन तो उस टाइम तो खैर बिल्कुल पूरी टोटल ख़त्म हो गई थी, मगर अब 10, 15, 20, 25, 30% काम चल रहा है। अब ये कोरोना काल जैसे जैसे ख़त्म होगा तो हमें उम्मीद है कि पर्यटक बढ़ेगा और आगरे का ये पारंपरिक पेठा ये अपनी और गति को आगे प्रदान करेगा।
और मुझे एक बात बताइए, ये सब जगह आपकी है खुद की?
जी,
तो कितने साल से यहाँ हो रहा है? क्योंकि काफी पुरानी इमारतें यहाँ दिख रही है, घर दिख रही है।
ये सब पुराना है, ये मुगलों के टाइम के सब बने हुए हैं।
मतलब मुगलों के टाइम से घर बने हुए हैं, मुगलों के टाइम से पेठा बनते आ रहा है।
हाँ, मुगलों के टाइम से पेठा भी बन रहा है, घर भी बन रहे हैं।
अच्छा,
और ये सब पहले इसको मिठाईपुर के नाम से भी जाना जाता था। फिर हाँ, मतलब ये जिस क्षेत्र में ये बनता है पेठा, फिर धीरे धीरे वो उसमें नूरी दरवाज़ा के नाम से जाने लगा।
आगरे को? अच्छा, हाँ हाँ।
फिर यहाँ पर जो हमारे ये क्रांति, ये जो नूरी दरवाज़ा यहाँ पे पेठा बनता है, ये क्रांतिकारियों की कर्म स्थली भी रही है, क्योंकि जो यहाँ पर सुखदेव, राजगुरु, भगत सिंह का यहाँ पे निवास हुआ था। का इतिहास तो ये है कि देखो, एक टाइम में इसको मिठाईपुर भी जाना जाता था, क्योंकि यहाँ पर कम से कम 90 दुकानें बूरे की, क्योंकि पहले मिठाइयों में बूरा का बहुत प्रचलन था। बूरा है, बतासा है, मिश्री है, पेठा है, तो ये पूरा मिठाई का हब था।
तो इतने सारे आगरे की पेठे की वैरायटी आप यहाँ पे बनाते हैं, ये सभी आपके यहाँ बने हुए पेठे हैं?
जी जी, सब हमारे यहाँ बने हुए हैं।
जी, आगरे के पेठे की मिठास आपकी बातों में भी मुझे काफी ज्यादा दिखी। आपने इतनी सारी जानकारी दी। पेठे की हिस्ट्री क्या भी है ये बताइए। अब पेठा बनता कैसे है? जो पान वाला पेठा आपने दिखाया था, बनारस का पान खाया है, अभी आग्रा के पेठे का पान खा के मैं देखता हूँ।
जी हाँ, जी जी।
कॅमेरामन प्रशांत मानेसह सौरभ कोरटकर, ABP Majha, उत्तर प्रदेश, आग्रा.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.